फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। जब से बच्चों की क्लासेस स्टार्ट हुई है ना, मेरे पास एक कमेंट बहुत सारा आता है कि bacho ko likhna kaise sikhae. स्पेशली ये कमेंट करते हैं nursery क्लास के और प्रेप क्लास के पेरेंट्स, जिनके बच्चे nursery और प्रेप में पढ़ रहे हैं वो, क्योंकि उन्हें सबसे ज़्यादा फेस करनी पड़ती है ये वाली प्रॉब्लम। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इसका सॉल्यूशन, कैसे आप बच्चे को लिखना सिखा सकते हो और लिखना सिखाने से पहले आपको किन किन चीज़ों को बच्चे को करवाना चाहिए ताकि आपका बच्चा बहुत ईजिली लिखना सीख ले। तो कोई लिखना जो बच्चे को होता है ना, वो रॉकेट साइंस नहीं है कि आप सोचोगे कि एक ही दिन में बच्चा सीख जाएगा। और रॉकेट साइंस भी बच्चा एक दिन में नहीं सीख सकता है वैसे तो, बट हाँ, लिखना सिखाने के लिए बहुत सारी स्टेप्स होते हैं। आप ये नहीं सोच सकते हो कि आप सीधे दसवें स्टेप पे पहुंच जाओगे और बच्चा लिखना सीख जाएगा ए बी सी डी। बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, मतलब छोटे-छोटे कदम आपने बढ़ाने हैं और फिर ही आपका बच्चा लिखना सीख पाएगा। क्या चीज़ें आपको फॉलो करनी चाहिए, कौन से गेम्स आपको फॉलो करने चाहिए, कैसे खिलाना है, और ये सब चीज़ें आप अपने घर पर ही कर सकते हो। इसके लिए आपको कोई पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो कैसे आप अपने बच्चे को लिखना सिखा सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस समझाने वाली हूँ। सबसे पहले कुछ गेम्स आप बच्चे के साथ ज़रूर खेलिए, जैसे कि क्या होता है पिक एंड ड्रॉप। बेसिकली ये क्या है, इससे ना बच्चे की ग्रिपिंग अच्छी होती है। जब भी, भी आप बच्चों के फिंगर्स पे काम करोगे ना, उससे उसकी पेंसिल की ग्रिप अच्छी होगी और चाहते हुए ना चाहते हुए आपका बच्चा अच्छा लिख पाएगा। जी हाँ, हर उस बच्चे को प्रॉब्लम होती है लिखने में जिसकी पेंसिल की ग्रिप अच्छी नहीं होती। या तो वो बहुत गंदी गंदी हैंडराइटिंग लिखता है, या वो बहुत लाइट लाइट लिखता है, बिल्कुल साफ से नहीं लिख पाता है और बहुत हल्का हल्का लिखता है, या फिर वो थोड़ा सा एक दो लाइन लिखने के बाद बोलता था मम्मा अब मैं नहीं लिख सकता, अब आप कर दो मेरा काम। <laughs> तो आपने कुछ गेम ज़रूर बच्चे को खिलाना है जिसमें से होता है पिक एंड ड्रॉप। जैसे आप एक प्लेट में कुछ ना राजमा और चने रख दो और बच्चे को बोलो एक एक उठाओ और रखो दूसरी प्लेट में। इस तरीके से जब आपका बच्चा दो फिंगर की मदद से चीज़ों को पिक करता है, ड्रॉप करता है, और ऐसा नहीं है कि आपने इतनी छोटी-छोटी चीज़ें ही देनी है, आप थोड़ी सी बड़ी चीज़ें भी दे सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो, बहुत सारा दे दीजिए उसको और बोलिए इस तरीके से उठाओ और रखो। जब बच्चा इस तरीके से चीज़ें उठाने और रखने लग जाता है ना, फिर हम उसे सॉर्टिंग एक्टिविटीज़ पे लाते हैं। सॉर्टिंग एक्टिविटीज़ बेसिकली उसी ही बड़े काम का छोटा नतीजा है। मतलब यहाँ पे जैसे मैंने राजमा और चने रख दिए, अब मैं उसे क्या बोलूँगी कि राजमा उठा के दूसरी जगह रखो और चने उठा के दूसरी जगह रखो, बट इसमें आपको सिर्फ दो फिंगर का यूज़ करना है। जी हाँ, सिर्फ दो फिंगर का। इससे क्या होगा, इन्हीं दो फिंगर से बच्चा बेसिकली पेंसिल पकड़ता है, तो जब इन्हीं दो फिंगर्स की मदद से बच्चा यूं यूं करके करता है ना, तो इससे उसकी पेंसिल ग्रिप बहुत अच्छी होती है। पेंसिल ग्रिप को अच्छा करने के लिए आप क्या कर सकते हो, जो कपड़े सुखाने के लिए हम लोग चिमटी यूज़ करते हैं ना, क्लिप्स, हिंदी में उन्हें मैं चिमटी बोलती हूँ <laughs> तो आप बच्चे को वो दे सकते हो, बस सॉफ्ट वाली देना, बहुत ज़्यादा हार्ड वाली मत देना। उसे आप बच्चे को दे दो और बच्चे को बोलो बस इसे दबाओ, खोलो और बंद करो। उससे भी बच्चे की एक्सरसाइज बहुत अच्छी होती है।
आप अपने घर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी ढूंढ सकते हो जिससे आपके बच्चे की इन दो फिंगर्स की एक्सरसाइज हो और वो बहुत अच्छे से पेंसिल को होल्ड कर पाएगा और बहुत अच्छे से लिख पाएगा। कुछ टॉयज़ इसी तरीके के आपको मार्केट से भी मिल जाते हैं। एक टॉय मैंने आप लोगों के साथ कुछ टाइम पहले शेयर किया था मीशो का। जी हाँ, उसमें बेसिकली क्या होता है, जैसे वो एक अल्फ़ाबेट होता है, जैसे वो एक एप्पल था और एक हॉर्स था, उसमें ना काफ़ी सारे होल्स थे, उसके साथ आपको एक थ्रेड मिलता है। बेसिकली बच्चा उस थ्रेड को पकड़ता है और उन होल्स में से डालता है, निकालता है। इससे क्या होता है, इससे भी बच्चे का कंसंट्रेशन बहुत अच्छा होता है क्योंकि उसे हर एक होल में फोकस करना है और दो फिंगर की मदद से उसे वो थ्रेड को उसमें से निकालना है। तो वो टॉय भी बच्चों के कंसंट्रेशन के लिए और पेंसिल ग्रिपिंग के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। अगर आप उसे ट्राई करना चाहोगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी। आपने अगर अभी तक मीशो की एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो मेरा रेफरल कोड आप यूज़ कर सकते हो और फिर जब आप उसे यूज़ करोगे ना उस टॉय को परचेज़ करने के लिए, तो आपको थर्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा फर्स्ट ऑर्डर पे। बहुत सही है, अगर आप लेना चाहते हो तो ले लेना, अदरवाइज़ वो टॉय आपको नॉर्मल किसी भी शॉप पे मिल जाएगा, बच्चों की स्टेशनरी वाली शॉप पे। या फिर आप क्या कर सकते हो, एक थ्रेड ले लो और उसमें ना बच्चे को मोती मिलते हैं, बीट्स मिलती हैं बड़े साइज़ की और छोटे साइज़ की भी। मैंने उसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो शेयर किया था। डिफरेंट डिफरेंट शेप्स की ले लो और उसमें भी क्या करना होता है, एक धागा मिलता है। धागा मतलब ऐसा नहीं है कि जो सुई धागा वाला इतना पतला नहीं होता है, एक रस्सी मिलती है, उसमें आपके बच्चे को वो बीट्स डालनी होती हैं। उसमें भी बच्चे का बहुत अच्छे से कंसंट्रेशन इंप्रूव होता है और फाइन मोटर स्किल्स मतलब पेंसिल ग्रिप पे बहुत अच्छे से काम होता है। ये तो हो गई भाई कुछ ऐसे सिंपल से टॉयज़, कुछ ऐसे सिंपल से गेम्स जो आप बच्चे को घर में खिला सकते हो। एक गेम मैं आपको ज़रूर एडवाइस करूँगी, जैसे आप क्या कर सकते हो, मैं आपको हाथ में दिखा देती हूँ। आप एक बड़ा सा सर्कल बना लो किसी भी पेपर पे या कॉपी पे, बच्चे को पेंसिल दो और बच्चे को सिर्फ आपने बोलना है डॉट बनाओ इसमें, टक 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 टक, बस, और कुछ नहीं करना क्योंकि अभी हमने बच्चों को लिखना नहीं सिखाया है। इससे बेसिकली क्या होता है, इससे बच्चे की इन दो फिंगर्स में पावर आने लगती है, मतलब पकड़ जो है ना वो मजबूत हो जाती है। आप खुद देखो, दम लगा के जब आप डट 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 करते हो ना, तो इससे क्या होता है, इससे आपकी इन दो फिंगर्स पे फोर्स अप्लाई होती है और आपकी पेंसिल की ग्रिप बहुत अच्छी होती है। अब आप या तो इस तरीके से धीरे धीरे करोगे, बट आपने बच्चे को धीरे करने को नहीं बोलना है, आपने बोलना है ऐसे करो, जल्दी जल्दी करो। इससे क्या होगा, इससे बच्चे की पेंसिल की ग्रिप बहुत अच्छी हो जाएगी और जब पेंसिल की ग्रिप अच्छी हो जाती है ना, बच्चा बहुत ईजिली लिख पाता है। अब बात करती हूँ कैसे लिखना सिखाना है। लिखना सिखाने के लिए सबसे पहले आपने काम करना होता है पैटर्न्स पे। Standing line, sleeping line, slanting line, waves, ये कई सारे पैटर्न्स हैं जो हम आपके साथ बहुत बारी शेयर कर चुके हैं। ये वीडियो भी मैं आपके साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ कि bacho ko likhna kaise sikhae. बट क्या होता है ना, कई लोग मुझे बोलते हैं कि आपने ये वीडियो बना रखा है पहले से, बट कई लोगों को नहीं मिलता है, इसीलिए हम बार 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 एक ही चीज़ पे वीडियो बनाते हैं। क्योंकि जब ऑडियंस बोलेगी भाई कैसे करना है और हम नहीं बोलेंगे तो लोग बोलेंगे कि यार ये तो बताते ही नहीं है। तो हम बता दें तो भी मुसीबत है, ना बताए तो भी मुसीबत है। तो मैं आपको बता रही हूँ, सिंपल सिंपल पैटर्न्स आपने फॉलो करने होते हैं। Standing line, sleeping line, slanting line, curves, वेव्स, इस तरीके के पैटर्न्स बच्चे को पहले बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करवाइए। अब बात करती हूँ हिंदी, इंग्लिश, मैथ। सबसे पहले सबसे आसान सब्जेक्ट इंग्लिश, जी हाँ, कैपिटल अल्फ़ाबेट सिखाइए। स्टैंडिंग, स्लीपिंग और टर्न की मदद से। सबसे पहले स्टैंडिंग और स्लीपिंग वाले अल्फ़ाबेट, फिर हम सिखाएंगे स्लांटिंग वाले अल्फ़ाबेट। स्टैंडिंग स्लीपिंग वाले होते हैं एच टी एल आई इस तरीके के। फिर उसके बाद आता है स्लांटिंग वाले जैसे एम एन इस तरीके के। फिर होते हैं कर्व वाले बी डी सी इस तरीके के। आई होप आप समझ गए होंगे। इसके बाद आता है मैथ्स का नंबर, क्योंकि मैथ्स के भी जो नंबर्स होते हैं ना वो स्टैंडिंग, स्लीपिंग की और स्लांटिंग की सहायता से ही बनते हैं। फिर लास्ट में नंबर आता है हिंदी का, क्योंकि हिंदी में बहुत ही ज़्यादा कर्व्स होते हैं और बच्चे को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। बट जब आप इंग्लिश और हिंदी और इंग्लिश और मैथ्स लिखना जब बच्चे को आप सिखा देते हो ना, तो उसको उन कर्व्स की प्रैक्टिस हो जाती है। जैसे कि थ्री लिखना सीख जाएगा बच्चा तो अ से अनार बनाना भी सीख जाएगा। तो इसलिए हमेशा फोकस कीजिए पहले इंग्लिश में और मैथ्स में। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से अगर आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करोगे। टॉय ट्राई करना चाहते हो तो उन दोनों टॉय का, एक तो वो लेस वाले जो मैं आपको कह रही हूँ थ्रेड टॉय वाला, और दूसरा वो बीट्स का। अगर मुझे लिंक मिलेगा तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching, bye.